हेलो दोस्तों तो फिल्मी फैक्ट के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मूवीज़ के बारे में कुछ फैक्ट्स। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जब भी हम बात करते हैं फास्ट एंड फ्यूरियस की मूवीज़ की तो हमारे दिमाग में मेन दो नाम आते हैं, एक है the rock और दूसरे विन डीजल। लेकिन आगे चल के इन दोनों के बीच में लड़ाई हो गई, तो आखिर ऐसा क्या हुआ था इन दोनों के बीच में? तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ये दोनों एक्टर हॉलीवुड के हाईएस्ट पेड एक्टर में से एक आते हैं और विन डीजल जो थे उन्होंने फास्ट एंड फ्यूरियस की फ्रेंचाइजी को शुरुआत से ज्वाइन कर रखा था, लेकिन the Rock Fast and Furious की फ्रेंचाइजी में बाद में आए थे और the rock दुनिया के हाईएस्ट पेड एक्टर भी हैं। तो इन दोनों ने फास्ट एंड फ्यूरियस की मूवीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा फीस डिमांड करी और इन दोनों ने ये भी डिमांड करी कि मुझे ज़्यादा स्क्रीन टाइम चाहिए। विन डीजल ने कहा मुझे ज़्यादा स्क्रीन टाइम चाहिए, तो the rock ने कहा मुझे ज़्यादा स्क्रीन टाइम चाहिए। तो इसके चक्कर में इन दोनों के बीच में लड़ाई हो गई और ये लड़ाई इतनी तगड़ी थी कि इन दोनों ने एक साथ काम करने से ही मना कर दिया। यही रीज़न है कि क्यों हमें फास्ट एंड फ्यूरियस नाइन में the rock नज़र नहीं आए। और जब the rock हमें फास्ट एंड फ्यूरियस नाइन में नज़र नहीं आए तो उनकी कमी पूरी करने के लिए एक और W W E superstar John Cena को कास्ट कर लिया गया। और यहाँ तक कि the rock ने फास्ट एंड फ्यूरियस सीरीज़ की एक नई स्पिन ऑफ सीरीज स्टार्ट कर दी, जिसे कि हम सभी Fast and Furious presents Hobbs and Shaw के नाम से जानते हैं। और इस मूवी में फास्ट एंड फ्यूरियस फैमिली के सिर्फ दो ही मेंबर थे, लेकिन दो मेंबर होने के बावजूद इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस पे 760 मिलियन डॉलर की कमाई करी थी। तो इससे आप the rock की पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो हॉलीवुड के कितने बड़े एक्टर हैं और उनके नाम से ही फिल्में चलती है। लेकिन अब ये दोनों ही एक्टर अलग हो गए हैं और यही रीज़न है कि क्यों हमें फास्ट एंड फ्यूरियस नाइन में the rock नज़र नहीं आए। और क्या आपको पता है कि विन डीजल के एक्टर बनने के पीछे एक अलग ही जर्नी है? विन डीजल जो कि हमारे यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ जैसे भी दिखते हैं, उनके स्टोरी बहुत ही डिफरेंट है। असल में अगर आपको एक्टिंग का थोड़ा भी नॉलेज होगा तो आपको पता होगा कि दुनिया में दो टाइप के थिएटर होते हैं। एक थिएटर वो होते हैं जिसमें कि हम मूवी देखते हैं और एक थिएटर वो होते हैं जिसे कि हम कहते हैं थिएटर ग्रुप, जिसमें कि एक्टिंग सीखी जाती है और फिल्म मेकिंग सीखी जाती है। तो ऐसे एक थिएटर ग्रुप में विन डीजल तबाही मचाने आए थे। मेरा मतलब ये है कि वो तोड़ फोड़ करने आए थे। ये तब की बात है जब वो टीनेजर थे, लेकिन उस थिएटर ग्रुप में जो एक्टिंग सिखाते थे उन्होंने विन डीजल को रिकमेंड किया कि तुम्हें एक्टिंग करनी चाहिए और विन डीजल ने भी एक ट्रायल लेने का सोचा और उन्होंने एक्टिंग सीखना स्टार्ट किया और धीरे धीरे उन्हें एक्टिंग का प्रोफेशन इतना ज़्यादा पसंद आने लगा कि उन्होंने एक्टिंग को ही अपना करियर बनाने का सोच लिया और जल्द ही उन्होंने फिल्मों में भी एंट्री कर दी और शुरुआती फिल्मों में उन्हें साइड रोल ही मिलते थे और उनके करियर की कुछ अच्छी मूवीज़ भी थी जैसे कि सेविंग प्राइवेट रायन। लेकिन उन्हें पॉपुलैरिटी मिली फास्ट एंड फ्यूरियस की मूवीज से। जब उन्हें फास्ट एंड फ्यूरियस वन में कास्ट किया गया तो मूवी बॉक्स ऑफिस पे अच्छी खासी हिट थी, लेकिन जल्द ही फास्ट एंड फ्यूरियस की मूवीज़ बॉक्स ऑफिस पे बहुत अच्छी कमाई करने लगी और Vin Diesel highest paid actor में से भी एक बन गए। क्या आपको पता है कि पायरेट्स ऑफ the Caribbean की मूवीज़ में जैक स्पैरो के रोल के लिए जॉनी डेप को कभी कास्ट ही नहीं किया जाने वाला था। उस मूवी के डायरेक्टर की जो पहली पसंद थे वो थे जिम कैरी। ऐसा इसलिए क्योंकि जिम कैरी ऐसे ही रोल को प्ले करने के लिए जाने जाते हैं। अगर आप जिम कैरी के करियर को देखोगे तो उन्होंने मैक्सिमम जो मूवीज़ करी है उसमें उन्होंने जो करेक्टर प्ले किया है वो हमेशा खुशनुमा ही रहता है, जैसे कि जैक स्पैरो का भी कैरेक्टर है।
जैसे कि आपने द मास्क देखी होगी उनकी, लेकिन उस टाइम जिम कैरी ने जैक स्पैरो का रोल प्ले करने से मना कर दिया था। ऐसा इसलिए क्योंकि जिम कैरी अपनी मूवी ब्रूस अलमाइटी की शूटिंग में बिजी थे। ब्रूस अलमाइटी वही मूवी है जिसका कि आगे चल के बॉलीवुड में रीमेक भी किया था गॉड तुस्सी ग्रेट हो नाम से, जिसमें कि हमें देखे थे सलमान खान और अमिताभ बच्चन। और तब जाके ये रोल हमारे जॉनी डेप को मिला, जो कि इस रोल में बिल्कुल परफेक्ट है। वैसे मैं आपको एक और बात बता दूं कि जॉनी डेप ने इससे पहले Charlie and the chocolate factory में विली वोंका का रोल प्ले किया था, जो रोल भी पहले जिम कैरी को ही दिया जाने वाला था, लेकिन जिम कैरी ने ये रोल भी रिजेक्ट कर दिया और ये रोल भी चला गया जॉनी डेप के हाथ में। क्या आपको पता है कि मार्टिन स्कॉर्सेसी, जो कि हॉलीवुड के बेस्ट डायरेक्टर में से एक माने जाते हैं, वो आयरिशमैन मूवी को बहुत टाइम पहले ही बनाना चाहते थे, क्योंकि ये मूवी उनके करियर का ड्रीम प्रोजेक्ट थी। लेकिन दिक्कत ये आ रही थी कि जब भी वो प्रोड्यूसर के पास जाते थे वो इस मूवी को रिजेक्ट कर देते थे, क्योंकि इस मूवी की हाइप उतनी ज़्यादा नहीं थी मार्केट में, और ऊपर से इस मूवी का जो बजट था वो बहुत ही ज़्यादा जा रहा था इस मूवी की हाइप के मुकाबले। इस मूवी का बजट डेढ़ सौ मिलियन तक जा रहा था और हर प्रोड्यूसर इस मूवी को रिजेक्ट कर देता था। लेकिन फिर भी मार्टिन स्कॉर्सेसी ने हार नहीं मानी और फाइनली नेटफ्लिक्स ने इस मूवी को प्रोड्यूस किया, और नेटफ्लिक्स ने जितना भी पैसा मार्टिन स्कॉर्सेसी ने मांगा वो नेटफ्लिक्स ने दिया, और तब जाके द आयरिशमैन मूवी बनी और ये मूवी डायरेक्ट नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई थी। तो अब बस इस वीडियो में इतना ही। अब अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। Thanks for watching this video. मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।